नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम सीख रहे हैं ट्रिक माध्यम से मैथ को, और हमने बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट को ट्रिक के माध्यम से आपको समझाया है और आप जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। सभी ट्रिक के तरीके से हम मैथ को करा रहे हैं और प्लेलिस्ट है मैथ ट्रिकली के नाम से आपको मिल जाएगी चैनल में, आप जब देखोगे तो। ठीक है दोस्तों, और आज हम बात करने वाले हैं मैथ टॉपिक बाय tricks, यानी कि जो भी टॉपिक हम बात करेंगे वो tricks से बात करेंगे। कल भी हमने इसमें क्लास डाली थी और आज भी हम क्लास करेंगे। एक छोटे छोटे कॉन्सेप्ट को हम यहाँ ट्रिक के माध्यम से करते हैं। जैसे कि आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है जो ट्रिक माध्यम से है, तो पहला हम ये वाला करेंगे, रूट में वन बाई वन का थ्री प्लस टू का थ्री प्लस थ्री का थ्री। अगर आपको इसका मान निकालना आ जाए तो किस तरीके से करोगे? तो सबसे पहले हम इसका करते हैं बेसिक। एक तरफ हम करेंगे बेसिक, तो यहाँ करने वाले हैं हम बेसिक, और फिर उसके साथ सीखेंगे हम tricks. तो पहले मैं आपको ट्रिक बता देता हूँ इसकी क्या है इसकी ट्रिक। जैसे ही आप एग्जाम में क्वेश्चन देखोगे, ठीक है, और आप इसको एकदम ही देखते क्वेश्चन कर दोगे। क्यों? अंतिम संख्या कितनी है? तीन है। इसे एक अंक बढ़ा अंक बढ़ा के कितने गुणा करेंगे? चार से। कितना आ चुका है? बारह आ चुका है। इसी बारह का आप कर दो आधा, और जो आपका आएगा वही आपका आंसर आएगा। तो इस तरीके से इसका आंसर जो है वो कितना आ चुका है? छः। ये तो हो गया हमारे ट्रिक के माध्यम से। अगर बेसिक की बात करें हम तो क्या करेंगे? क्वेश्चन यही है, एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब, हमें ये मान निकालना है। तो एक का क्यूब अगर हम करेंगे तो एक आ जाएगा, दो का क्यूब अगर हम कहेंगे तो आठ आ जाएगा, तीन का क्यूब करेंगे तो हम कितना आ जाएगा? सत्ताईस आ जाएगा, और यही हमारा करनी है। तो यहाँ से अगर हम बात करने वाले हैं तो देखिए कितना आ जाएगा, अट्ठाईस और आठ कितना आ जाएगा? छत्तीस, और छत्तीस में हम करनी निकालेंगे तो कितना आएगा हमारा आंसर? वही छः आएगा। तो आप ट्रिक भी समझ गए होंगे और बेसिक कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे। ये क्वेश्चन बहुत आते हैं आपकी परीक्षा में, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन परीक्षा में आपको पूछने को मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो अब इसमें एक दो क्वेश्चन और करते हैं। आप ट्रिक आप समझ ही गए होंगे, एक क्वेश्चन का बेस और कर लेंगे और उसके बाद में फिर आप जो भी क्वेश्चन आपके सामने आएगा आप उसको आराम से बना सकते हो, बहुत आराम से बना सकते हो क्वेश्चन को। वो कैसे, देखिए हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं, दूसरा क्वेश्चन की तरफ अग्रसर हो रहे हैं। और क्वेश्चन क्या है देखिए, एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस चार का क्यूब प्लस पाँच का क्यूब। तो अब हम इसमें देखते क्या है, तो हमारी ट्रिक क्या कह रही है, हमारी ट्रिक क्या कह रही है भैया, tricks क्या कह रही है हमारी, अंतिम संख्या पाँच है, एक अंक बढ़ा के पाँच है, एक अंक बढ़ा गुणा करेंगे छः, और आपका आ चुका है तीस, और इसका कर देंगे आधा। ये ट्रिक होती है हमारी, और आपका आंसर यहाँ से कितना आ चुका है? पंद्रह। बेटा अगर बेस की अगर हम बात करें इसकी बेस की, तो समझना ज़रूर है बेस, तो बेसिक क्या है हमारा देखेंगे। अब देखो एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस चार का क्यूब प्लस पाँच का क्यूब, हमें ही निकालना है। तो एक का एक आ जाएगा, दो का आठ आ जाएगा, तीन का सत्ताईस आ जाएगा, चार का चौंसठ आ जाएगा, पाँच का एक सौ पच्चीस आ जाएगा ये।
अगर हम 125 जोड़ दें, ठीक है, और आप यहाँ देखिए 9 हो जाएगा, 9 और आप अगर जोड़ेंगे सैंतीस तो आपका कितना हो जाएगा, यहाँ से छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस और चौंसठ सौ हो जाएगा, और सौ और एक सौ पच्चीस यानी कि दो सौ पच्चीस हो जाएगा। दो सौ पच्चीस कितने का होता आप सबको पता है, कितने का होता, पंद्रह का होता। इस तरीके से हमने दो क्वेश्चन के माध्यम से बेसिक कॉन्सेप्ट सीख लिया है। और अब जो हम बात करने वाले हैं ट्रिक से करेंगे, इस पर सभी क्वेश्चंस कैसे कर सकते हैं, तो ये हमारा जो है ट्रिक तरीके से हो जाएगा आपका क्वेश्चन। ठीक है बेटा, अब देखिए क्या है इसमें, जो ट्रिक है वो क्या है, इसमें ट्रिक जो है वो क्या है, इस बात को समझेंगे हम। ट्रिक से समझ रहे हैं ट्रिक क्या है इसमें। तो अब फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस चार का क्यूब प्लस पाँच का क्यूब प्लस छः का क्यूब प्लस सात का क्यूब। अब हमें आंसर चाहिए, तो अंतिम संख्या क्या है, सात, एक अंक बढ़ाओ आठ, सात अट्ठे कितना हो चुका है छप्पन, कर दो इसका आधा, आंसर कितना आ चुका है आपका अट्ठाईस, यहाँ से आंसर आ चुका है। तो अब बहुत बड़ा क्वेश्चन भी अगर आएगा आपके सामने, सपोज करो कि आपके सामने बहुत बड़ा क्वेश्चन आ जाए, यानी एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब प्लस चार का क्यूब और डॉट डॉट करके यहाँ फिर प्लस दे रखा है निन्यानवे का क्यूब और प्लस सौ का क्यूब बराबर पूछा है। तो हम सौ की गुणा कितने से करेंगे बेटा, एक सौ एक से करेंगे। कितने से करेंगे सौ की गुणा, एक सौ एक से करेंगे और बटे कितना कर देंगे, आधा कर देंगे जब भी ऐसा होगा, एक अंक बढ़ाकर। तो आपका कितना आ जाएगा वन जीरो वन और डबल जीरो और आपका आधा दो पंजे दस, ठीक है, एक संख्या उतारने से फिर दो पंजे दस, हमारा आंसर कितना आ जाएगा पचास पचास। समझ गए। तो हम इतने बड़े क्वेश्चन भी इस ट्रिक से कर सकते हैं। आप एक बार आजमाना, अच्छे तरीके से करना और आपका फिर ये क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, चलिए तो टाइप वन हो चुका है हमारा, ट्रिक वन हो चुकी है। ट्रिक टू की तरफ चलते हैं। ट्रिक टू क्या है हमारी, ट्रिक टू क्या है सबको समझेंगे, आराम से समझेंगे, कुछ नहीं करना है। ट्रिक टू समझ लेते हैं क्या है। देखिए ट्रिक टू ये है हमारी कि जब भी हमारे साथ मान लीजिए निन्यानवे गुणा निन्यानवे अगर आ जाए तो हम इसका क्या करेंगे। तो हम पहले एक तरफ एक तरफ बेसिक देख लेते हैं क्या है इसका बेसिक। अगर निन्यानवे गुणा अगर हम निन्यानवे करेंगे तो हम क्या करेंगे, यहाँ से निन्यानवे की गुणा सौ माइनस एक से करेंगे। अगर हम निन्यानवे सौ कर दें और माइनस निन्यानवे ही घटा दें तो दस में से नौ गया कितना बचा एक, यहाँ बचा नौ, नौ में से नौ गया कितना बचा जीरो, और फिर यहाँ आठ, तो नौ और आठ ये कर सकते हैं। आपको इतना भी नहीं करना है, डायरेक्ट करिए इनकी गुणा, नौ नम इक्यासी, यहाँ लिख दीजिए वो आठ और यहाँ लिख दीजिए इक्यासी का एक, ठीक है। इस नौ के जगह जीरो और इस नौ को ई टी सी, तो आपका आंसर कितना आ चुका है नाइन एट जीरो वन। क्या आ चुका है नाइन एट जीरो वन आ चुका है। ये हो चुकी है हमारी trick number two, trick number two हमारी हो, हो चुकी है इस तरीके से, ठीक है।
ठीक है भाई, अब तीसरे क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं। इसमें हम तीसरा क्वेश्चन जो है हमारा वो क्या है, सॉरी दूसरा क्वेश्चन इसी टाइप में क्या है। अब मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन लिखूंगा, जैसे कि आपको मैं लिख रहा हूँ नौ नौ नौ, गुणा करनी है नौ से। फिर एक क्वेश्चन और आपको लिख रहे हैं एक दो तीन नौ लिखने हैं चार बार, फिर यहाँ पर भी चार बार नौ लिखो, ठीक है, बताना है क्या आएगा गुणा। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, इनकी गुणा बतानी है क्या आएगी, सब बताने हैं आपको, जल्दी बताइए क्या होगा। ट्रिक सीख ली है आपने, पता भी चल गया है, ठीक है, कर भी लोगे अब। ठीक, क्या कह रहे हैं, नौ नम इक्यासी, ठीक है, एक तरफ आठ लिखो और एक तरफ एक लिखो, इन दो का जीरो, एक दो, ये नौ ऐसे ही। आंसर कितना आ चुका है, nine nine eight double zero one, नौ नम इक्यासी, तो यहाँ आठ और यहाँ एक, डबल ट्रिपल जीरो और यहाँ पर ट्रिपल नाइन। ठीक है, ऐसे ही नौ नम इक्यासी, तो आठ यहाँ पर, एक यहाँ पर, चार जीरो यहाँ पर, ठीक है, और चार नौ यहाँ। आपको बहुत समय लगेगा अगर आप बेस से करोगे तो, डायरेक्ट ट्रिक से करोगे तो चंद सेकंड में जो है आपका ये क्वेश्चन बन जाएगा, बहुत आसानी से क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है भाई, ट्रिक दो हो चुकी हैं, दो तरीके के क्वेश्चन हमने इस ट्रिक में कर लिए हैं। ठीक है, चलिए ठीक, ट्रिक नंबर थ्री की तरफ आते हैं। क्या है trick number three? Trick number three क्या है? ट्रिक नंबर थ्री क्या है? सपोज करो कि आपको कहीं पर कोई संख्या इस तरीके से दी गई हो, जैसे क्या मान लीजिए एक एक एक, इनकी गुणा दी गई हो एक एक और एक, और हमें इसका मान चाहिए, तो हम क्या करेंगे, इनको लिख लेंगे एक दो तीन, फिर घटते क्रम में दो एक, यही हमारा क्या है आंसर। कल को यही क्वेश्चन बड़ा होकर आ सकता था, चार एक दो तीन चार, फिर यहाँ पर एक दो तीन चार, तो हम क्या करेंगे इसमें एक एक की गुणा करेंगे, कितना आ जाएगा, यानी आपस में गुणा कर लो एक दो तीन चार करके ऐसे ही, सॉरी एक दो तीन चार, फिर तीन दो एक, यही हमारा क्या है आंसर। सपोज करो यही सवाल बहुत बड़ा आ जाए, एक एक एक, पाँच बार आ जाए, यहाँ भी इधर पाँच ही हो, क्या करेंगे, एक दो तीन चार पाँच और चार तीन दो एक, यही इसका क्या है आंसर। जल्दी नोट कर लो इसको, अच्छे से नोट कर लो। यही टाइप जो है हमारे क्वेश्चन बहुत काम आ जाते हैं, ठीक है, बहुत काम आते हैं। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन जो है हमारे बहुत काम आते हैं, ठीक है। कर लोगे आप इसको, बहुत आराम से करोगे इसको, ठीक है भाई, बहुत आराम से इस क्वेश्चन को कर सकते हो आप, बहुत अच्छे तरीके से ट्रिक कर सकते हो, ठीक है। चलिए, ठीक है, ट्रिक नंबर चार, ट्रिक नंबर आपकी जो है वो क्या है, चार, ट्रिक नंबर चार। अब ट्रिक नंबर चार में हम क्या करने वाले हैं, क्वेश्चन को समझेंगे बहुत आसानी से। सपोज करो ट्रिक नंबर चार में हमें क्या दे रखा है, हमें दे रखा है क्वेश्चन में कि कई बार ऐसा होता है कि हम जब सरलीकरण क्वेश्चन करते हैं, सरलीकरण में तो हमें एक क्वेश्चन आ जाता है, हमें क्वेश्चन आता है सरलीकरण में जो हमें निकालने के लिए आ जाता है, और उसमें हम समझ नहीं पाते कि हमें किस तरह करना है, और वो करना क्या होता है मैं आपको बता देता हूँ। जैसा हमें दिया गया होता है पॉइंट एक्स बाई के ऊपर बार, ठीक है, बराबर हमें दिया होता है पाँच बटे निन्यानवे, सॉरी पाँच बटे ग्यारह, पाँच बटे क्या दिया होता है ग्यारह, ठीक है भाई। हो तो एक्स वाले बता रहा हूँ, तो हमें एक्स और वाई का मान निकालना होता, एक्स बटे वाई का। तो हम आप यहाँ समझेंगे, अगर मैं बार हटा दूंगा तो एक्स बटे वाई बराबर कितना आ जाएगा, एक्स बटे वाई बराबर हमारा कितना आ जाएगा, समझो इसको कितना आ जाएगा, बटे में निन्यानवे करते हैं, यहाँ पाँच बटे कितना आ जाएगा ग्यारह। तो हम अगर इसे निन्यानवे बनाएंगे तो इधर भी नौ से गुणा करेंगे, इस साइड भी नौ से गुणा करेंगे, तो हम ये कह सकते हैं एक्स बटे बाई बटे कितना आ जाएगा निन्यानवे, और यहाँ पाँच नम ऐसे लिख दो पैंतालीस, पाँच नम पैंतालीस, और यहाँ कितना आ चुका है हमारा निन्यानवे। तो अगर हम इसकी कंपेयर करेंगे तो इस x का मान जो है चार आ जाएगा और पाँच बाई का मान कितना आ जाएगा पाँच, और इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन होता है ट्रिक का, बाई वाला जो बार वाला जो क्वेश्चन होता है, ठीक है। इसमें बार में दूसरा क्वेश्चन जो आता है वो क्या आता है, बार में दूसरा क्वेश्चन जो आता है वो क्या आता है, एक बार क्वेश्चन मैंने देखा है बार में, ये भी आपका क्वेश्चन आता है जैसे पॉइंट सेवन, ठीक है, सॉरी सेवन के ऊपर बार, पॉइंट सेवन के ऊपर बार, फिर है पॉइंट नाइन के ऊपर बार, फिर आपने देखा पॉइंट एक दो के ऊपर बार, और हमें ये निकालना होता क्या है। तो हम क्या करेंगे, सात बटे कितना लिखेंगे नौ, प्लस नौ बटे क्या लिखेंगे हम नौ, ठीक है, प्लस आप कितना लिखेंगे बारह बटे निन्यानवे। अब हम यहाँ ले लेंगे एलसीएम इनका, क्या लेंगे निन्यानवे, नौ की कितनी बार गई है, नौ की कितनी बार गई है यहाँ से? ग्यारह बार। नौ की कितनी बार, कितनी बार गई है भाई? ग्यारह बार। तो ग्यारह सत्ते सतहत्तर। इस नौ की कितनी बार गई है? ग्यारह बार। ग्यारह नौ निन्यानवे है, बारह ऐसे बारह लिख देंगे यहाँ से। तो हमारा यहाँ से कितना आ चुका है अगर हम लिखेंगे तो इसको, तो दो और नौ आपका ग्यारह है और सात आपका अट्ठारह, हासिल लगा एक। ठीक है, यहाँ पर कितना है? एक, नौ और एक दस, दस और सात सत्रह, सत्रह और एक अट्ठारह, हासिल लगा एक, और अट्ठारह का अट्ठारह पूरा बटे में कितना लिखेंगे? निन्यानवे। ठीक है, अब निन्यानवे की अगर मैं दो बार करूँगा तो कितना आ जाएगा? अट्ठानवे। निन्यानवे तो निन्यानवे की एक बार जाएगी तो निन्यानवे का ना निन्यानवे, तो बचा कितना? अगर मैं एक सौ अट्ठासी में से अगर मैं निन्यानवे घटाऊंगा तो यहाँ से कितना? नौ, अट्ठारह यानी कि नौ बचेगा। यहाँ पे कितना बचा? यहाँ कितना बचेगा? सत्रह, और सत्रह में से नौ जाएंगे तो आपका कितना बचेगा? आठ। तो कितना बचा आपका? एट नाइन बटे नाइन नाइन। तो हम इसे क्या लिख सकते हैं? वन पॉइंट एट नाइन के ऊपर बार, एट नाइन के ऊपर क्या आएगा? बार। कुछ बच्चे इसे ऐसे लिख देते हैं वन पॉइंट एट एट, तो वो गलत होता है। तो हमारा आंसर कितना आया? वन पॉइंट एट नाइन के ऊपर कितना आ चुका है? बारह आ चुका है। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम क्वेश्चन को बार वाले को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये थे आज के कुछ क्वेश्चन जिनको हमने ट्रिक के माध्यम से आपको कराया है। ठीक है, तो मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोगों को क्वेश्चन समझ में आए होंगे, बहुत अच्छे से आपने सीखे होंगे। ठीक है, तो ऐसे ही हम ट्रिकी क्वेश्चन आपको डालते रहेंगे, आप उनको अच्छे तरीके से जो है सॉल्व करते रहो, ट्रिक सीखते रहो। ठीक है, तो क्वेश्चन हम कोशिश करेंगे सारे ही क्वेश्चन, पूरा मैथ जो है आपको ट्रिक के माध्यम से कराएंगे। ठीक है, तो मिलते हैं, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।